हलो दोस्तों हमारे चैनल पर आप सभी का स्वागत है आज हम आपकी लिए लेकर आ हैं मसारा लसी की रेसिपी जो की बहुत ही ज़्यादा स्पैसी भी है चटपुटी भी है आपको इन गर्मियों में यह रेसिप बहुत पसंद आने वाली है तो ट्राइ कीजेगा रेसिपी प द्धनिया लिया है नमक साबुत लाल मिर्ची और कुछ लसन की कलियां ब्लेंडिंग जार में हम डाल देंगे साबुत लाल मिर्च साबो जीरा, भुनावा जीरा है ये साबो धनिया, धनिया हमने भुना नहीं है, कच्चा ही डालना है और इसमें डाल देंगे लहसन की कल्या आप देखिए इन मसालों का कितना अच्छा टेस्ट आता है नमाग डाल देंगे अपने इस बात के नुसार इसमें डाल देंगे दही ये हमने दही डाल दिया है और थोड़ा सा पानी डाल दिया है क्योंकि जो मसाला लस्य होती है, मसाला छाच होती है थोड़ी पतली होती है इसलिए हमने इसमें पानी डाला है और चला लेंगे दस से बीस सेकंड तक चलाना है फिर रोक देना है फिर दस से बीस सेकंड तक चलाना है फिर रोक देना है इसी तरह से हमने इसे गुवाना है और देड़ से दो मिनट का प्रोसेस है देरिट से दो मिनट में आपकी जो लसी है वो बन कर ready हो जाएगी बहुत ही easy और बहुत ही असान recipe है ये तो ये देखिए हमारी मसाला चाज मसाला लसी भी वोल सकते हैं मसाला चाज भी वोल सकते हैं क्यों कि आम पानी का यूजबी क्या है तो मसाला चाच हो गई ये क्योंगी जो लसी होती है वो काफी गाड़ी और थिक होती है जो चाच होती है वो थोड़ी पतली होती है तो देखिए हमारी मसाला लसी बनकर रड़ी है तो इस पर डाल देंगे थोड़ा सा भुनावा जीरा गार्णिश भी हो जाएगा और देरे की खुश्बू भी आ जाएगी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है ये चार्च तो हेल्थी होती है वैसे भी लसी और चार्च आप इन गर्णिश बना कर जो टेस्ट है वो इसमें बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है ट्राब बनाकर ट्राय कीजिएगा रैस्पी पसंद आती है लाइक कीजिएगा और चैनल पर पहली बारा है तो की बिना बिल्कुल नहीं जाएगा तो जल्दी ही मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ तब तक के लिए अपना ध्यान रखे टेक कियर बाबाई